तो आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं International Youth Day 2022 Theme के बारे में। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज बात करने वाला हूं International Youth Day के बारे में। तो यह वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो International Youth Day एक ऐसा दिन होता है जिसको हर वर्ष मनाया जाता है। इस दिन को अगस्त के महीने में मनाया जाता है। जब 12 अगस्त का दिन होता है तो उस दिन को International Youth Day के रूप में उस दिन को मनाया जाता है और हर वर्ष इसकी एक अलग थीम होती है। और अगर मैं आपसे 2022 थीम के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो वो है दोस्तों intergenerational solidarity, creating a world for all ages. और हिंदी में दोस्तों इसका मतलब बनता है वो है दोस्तों अंतर जनपदीय एकजुटता, सभी उम्र के लोगों के लिए एक दुनिया बनाना। तो International Youth Day को हिंदी में अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस भी कहते हैं। तो ऐसा भी कहा जाता है कि किसी देश का जो भविष्य है वो वहाँ के मौजूद कार्यशील और योग्य युवाओं की जनसंख्या के आधार पर आंका जाता है। किसी भी देश का जो युवा होता है वह उस देश की रीढ़ की हड्डी होता है। तो सबसे पहले जो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस था उसको 12 अगस्त सन 2000 में मनाया गया था। और अंत में मैं आपको इतना बताना चाहता हूं कि International Youth Day 2022 की जो थीम है वो है दोस्तों intergenerational solidarity, creating the world for all ages. तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे International Youth Day 2022 Theme के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।